Hello students, welcome to EDUVECTOR and this is Manisha Sharma. तो कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो हम बात कर रहे थे चैप्टर नंबर 13 की, क्लास टेंथ के SURFACE AREA AND VOLUME, जो कि सब बच्चों को बहुत ज़्यादा टिपिकल और बहुत हार्ड लगता है। तो उसी को इजी बनाने के लिए एक एक क्वेश्चन को हम सॉल्व करके और अच्छे से एक्सप्लेन करके आपको बता रहे हैं, जिसमें हमारे EXERCISE 13.1 का 6 क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुके हैं और आज हम पढ़ेंगे QUESTION NO. 7। तो स्टार्ट करते हैं। तो QUESTION NO. 7 है क्या? It is a tent is in the shape of a cylinder. एक टेंट है जो कि सिलेंडर शेप में है, surmounted on a conical top. Means to say, एक हमारे पास यहीं पे मैं छोटा सा इसे बना देती हूँ, तो आप यहीं पे इसे चेक कर सकते हैं। इसने बोला है एक हमारे पास क्या है, सिलेंडर है, ठीक है, और इसी के ऊपर क्या है, एक कोन माउंट किया गया है। क्या हो रहा है, एक कोन माउंट किया गया है। If the height and diameter of the cylindrical part, इसने हाइट भी दे दी है और डायमीटर भी दे दी है, ठीक है, और स्लेंट हाइट भी हो गई है 2.8। Find the area of the canvas use for making the tent. पूरा हमने जो टेंट बनाया है इसका पूरा कितना कैनवास, कैनवास का मीन्स होता है क्लोथ, कितना क्लोथ लगाया है इसे बनाने में, और उसकी कॉस्ट बतानी है, कितने पैसे का, मतलब कितनी कॉस्ट है उसकी। फिर 500 रुपीज पर मीटर स्क्वायर दे रखा है, ठीक है। लेकिन इसमें एक नोट गिवन है, नोट दैट कि base of the tent will not be covered with canvas. Means जो बेस होता है ना, नीचे फ्लोर टाइप जो होता है, तो वो उन्होंने कवर नहीं किया है टेंट से, कैनवास से, ठीक है। तो ये आपको फिगर कुछ इस टाइप से मिलेगी। ये हमारे पास क्या है, एक सिलेंडर है और उसके ऊपर एक कोन माउंटेड है, ठीक है। तो उसने बोला है, हाँ, हाइट कितनी है 2.1 और डायमीटर कितनी है 4। तो हाइट इज सिर्फ सिलेंडर की हाइट दी है, अगर वो पूरे कैनवास की हाइट देता तो बात अलग है, इसने सिर्फ कित-, किसकी दी है, सिलेंड्रिकल पार्ट की। इट इज 2.1 और ये 2.1 गिवन क्या है, 2.1 है हाइट, ठीक है। और जो ये रेडियस है ये दे रखी है रेडियस 4, अ, डायमीटर दी है, सॉरी डायमीटर दे रखी है पूरी 4 मीटर। तो रेडियस कितनी हो जाएगी, ऑब्वियसली 2 मीटर। अब एक चीज और, स्लेंट हाइट गिवन है, स्लेंट हाइट गिवन है 2.8 मीटर, ये होती है स्लेंट हाइट, ये है 2.8। अब इसमें इसने बोला है कि पूरा का पूरा क्या निकालना है, complete area of canvas use निकालना है, मतलब रेट बताएँगे पहले हमें उसका पूरा एरिया निकालना है, कितना क्लोथ यूज हुआ है, लेकिन इस बेस पे ना नीचे की तरफ नहीं लगाया हमने, ठीक है। तो टोटल एरिया ऑफ कैनवास क्या हो जाएगा, area of canvas is equal to C S A of cylinder ठीक है, plus C S A of cone, ठीक है। तो सिलेंडर कितना होता है, 2 पाई आर एच एंड कोन होता है हमारे पास पाई आर एल। तो जो कॉमन वाला है उसे कॉमन निकाल लेते हैं, ठीक है। पाई आर अंदर बचेगा टू एच प्लस एल, तो पाई कितना है twenty two upon seven and radius R कितनी है 2 and height is 2.1 plus slant height is 2.8। Clear, यहाँ तक समझ में आया? इसमें कुछ नहीं है, सिर्फ सिंपल हमने वैल्यूज ही रखी हैं। तो ये हो जाएगा twenty two upon seven into two, ये हो गया मेरे पास four point two, sorry four point two plus two point eight. तो जब हमने इसे सॉल्व किया तो यहाँ से ये आगे कितना 0.426 और 7, अब ये सीधा सीधा 7 से कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, पूरा पूरा सीधा सीधा कैंसिल हो गया। 22 मतलब मल्टीप्लाई 2 इज 44। तो एरिया कितना आ गया कैनवास का, जो हमने क्लोथ यूज किया है, इट इज 44 मीटर स्क्वायर। अब इसमें एक क्वेश्चन में एक चीज और गिवन है, इसने हमसे एरिया पूछा था, हमने एरिया बता दिया। अब वो पूछ रहा है कि ऑल्सो फाइंड द कॉस्ट। उसने बोला है कि 1 मीटर स्क्वायर की अगर कॉस्ट 500 है तो हमें कॉस्ट निकालनी है पूरे की। अब देखो उसने बोला है कि 1 मीटर स्क्वायर की कॉस्ट कितनी है, 500 रुपीज, ठीक है। तो 44 मीटर स्क्वायर की कितनी हो जाएगी, ऑब्वियसली 500 मल्टीप्लाई 44। तो जब हम इन्हें मल्टीप्लाई करेंगे फाइव फोर जो ट्वेंटी, फाइव फोर ट्वेंटी टू, तो 22,000 रुपीज आ गए हैं, ठीक है। और यही आई थिंक इसका आंसर है, आगे तो उसने कुछ नहीं, बस इसका ही इतना ही आंसर है। ये हम इस तरीके से इसलिए लिखते हैं कि 1 मीटर स्क्वायर हम बोलेंगे कि क्लोथ 1 मीटर स्क्वायर कितने का है, उसने बोला एट द रेट ऑफ 500 पर मीटर, उसने बोला है कि 500 पर मीटर स्क्वायर, तो मतलब इसका मतलब हुआ कि 1 मीटर स्क्वायर इतने के लिए है। तो जितना हमारा आंसर आया वो 44 आया तो 44 की मल्टीप्लाई हो जाएगी, अगर हमारे यहाँ पे 260 आता तो 260 की, ठीक है। उसने 1 मीटर स्क्वायर का, ऐसे कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है कि वो 500 रुपीज पर 10 मीटर स्क्वायर भी ऐसे भी गिवन हो जाता है। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, सीधा सीधा 10 से डिवाइड करके वो हम तभी उन्हीं क्वेश्चंस में पढ़ेंगे, ठीक है। तो आपको यहाँ ध्यान रखना है कि वो कितने मीटर स्क्वायर किस तरीके से क्वेश्चन में पूछ रहा है। तो इट इज आवर आंसर 22,000 रुपीज, ठीक है। थैंक यू सो मच, और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। एंड जो भी प्रॉब्लम या कुछ भी हो क्वेश्चन में या किसी भी चीज़ में तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। Bye bye, take care.